तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम संदीप खरे है और हम लोग अब शुरुआत करेंगे अध्याय एक की। इसके पहले मैंने परिचय वीडियो बना दिया है कि हमारी क्या रणनीति रहेगी। अगर आपने परिचय वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक है, तो वहाँ पे जाके क्लिक करके आप ज़रूर देखिए, जिससे आपको एक अंदाज़ा होगा कि हमें पढ़ना कैसे है और ये नोट्स आपके पास कैसे आएंगे। वो सब जानकारी उस प्लेलिस्ट में पहले वीडियो में दी गई है, जो परिचय वीडियो है इस प्लेलिस्ट सीरीज का। अब हम बात करेंगे कि जो हमारा अध्याय एक है इसका क्या नाम है। देखो, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। रासायनिक अभिक्रियाएं और समीकरण में सबसे पहले हम हमारे पढ़ने का क्या तरीका होगा कि सबसे पहले हम जो प्रश्न उत्तर दिए गए हैं ना उनको करेंगे। तो इस चैप्टर में कितने कितने प्रश्न उत्तर हैं आइए एक बार देख लेते हैं। तो देखो, हमें क्वेश्चन आंसर जो दिए गए हैं उसमें कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं जो सीबीएसई बोर्ड मतलब कह सकते हैं जिसको, कुछ एनसीईआरटी के बुक के क्वेश्चन हैं, दोनों मिला के कंप्लीट स्टडी बनती है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हम पढ़ेंगे Bhoutik Parivartan किसे कहते हैं, इसका उदाहरण पढ़ेंगे। फिर Rasaynik Parivartan किसे कहते हैं, इसका उदाहरण। फिर हम पढ़ेंगे कि Bhoutik Parivartan और Rasaynik Parivartan में अंतर। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण, ये वाला क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान होने वाले परिवर्तन लिखिए। ठीक है, रासायनिक समीकरण क्या है, इसे कैसे संतुलित कर सकते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा कुछ अभिक्रियाओं को हम संतुलित करेंगे लगातार के तीन क्वेश्चन में, और यहां से एक क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आता है। इसके बाद हम रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है, तो रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार भी पूछे जाते हैं। संक्षारण क्या होता है, विकृत गंधिता क्या होती है, ऊष्माक्षेपी ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं, या फिर लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं, या तेल एवं वसायुक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, या वायु में जलाने से पूर्व मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है, और किसी पदार्थ एक्स के विलयन का उपयोग सफेदी करने के लिए होता है, ये वाला क्वेश्चन। और निम्न अभिक्रियाओं निम्नलिखित अभिक्रियाओं में अपचयित और उपचयित पदार्थों को पहचानिए। तो इतने क्वेश्चन हैं जहां से आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर फंस जाएगा और आपका नॉलेज भी अच्छा खासा बन जाएगा। तो इतने क्वेश्चन हैं, मतलब ज्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है, तो एक संतुलित वेटेज मैंने यहाँ पे बनाया है। अब हम पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन अपना अच्छे से समझते हैं। तो ये देखिए, अब इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लूंगा जितना हो सकेगा। ये देखिए, चलिए अब पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत ध्यान से आपको समझना है। पहला क्वेश्चन है कि Bhoutik Parivartan किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। Bhoutik Parivartan किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। देखो वीडियो देखते देखते आपको जो है अच्छे से समझ आ जाएगा, बस ध्यान से देखना। ये रफ पेपर रहेगा जहां पे मैं कुछ एक्सप्लेन करूंगा तो वो आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। Bhoutik Parivartan क्या होता है, देखो सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए कि परिवर्तन क्या होता है, ठीक है, फिर ये पूरा अच्छे से समझ आ जाएगा। परिवर्तन का मतलब क्या होता है, आप कहोगे सर परिवर्तन का मतलब होता है चेंज होना। कोई भी चीज बदलती है तो उसे हम क्या कहते हैं कि वो परिवर्तित हो गई है। तो परिवर्तन दो प्रकार से हो सकता है, ठीक है। परिवर्तन हमारी साइंस में दो प्रकार से होता है। अब वो दो प्रकार कौन-कौन से हैं, देखो अगर कोई पदार्थ है, पदार्थ जो हमें आसपास दिखता है, जो भी मटेरियल हमें अपने आसपास दिखता है वो पदार्थ है, ठीक है। तो अगर कोई पदार्थ ए है, मान लो कि पदार्थ ए है, थोड़ी देर के लिए मान लो कि पदार्थ क्या है, ए है, और पदार्थ ए से परिवर्तित होकर या चेंज होके कोई दूसरा पदार्थ बन जाता है, मान लो कि पदार्थ बी बन गया, समझ पा रहे हो ना। पदार्थ ए जो है वो परिवर्तित होके क्या बन गया, पदार्थ बी बन गया। और ये जो बना हुआ पदार्थ बी है ये वापस से अगर ए बन सकता है तो एक प्रकार का परिवर्तन होगा, मतलब ए से वो बी बन गया तो फिर बी से वापस क्या बन गया, ए बन गया। मतलब वो ए से बी भी बन सकता है और बी से ए भी बन सकता है, पदार्थ परिवर्तित हो रहा है, तो ये परिवर्तन हो गया। एक प्रकार का परिवर्तन और हो सकता है कि जैसे कोई पदार्थ ए है, मान लो थोड़ी देर के लिए कि कोई पदार्थ क्या है, ए है, लेकिन अब वो परिवर्तित होके क्या बन गया है, तो वो परिवर्तित होके बी बन गया है, लेकिन अब वो वापस बी से ए नहीं बन पा रहा है, तो एक परिवर्तन तो ये हो गया। तो परिवर्तन दो प्रकार से हो सकता है। एक परिवर्तन जो है जिसमें पदार्थ जो है वो बन भी गया है और वापस अपनी पूर्व अवस्था में भी आ जा रहा है, लेकिन ये वाला जो परिवर्तन है ये थोड़ा सा ऐसा है कि ए से वो बी तो बन गया लेकिन अब वो वापस ए नहीं बन पा रहा है, तो ये हमेशा के लिए परिवर्तित हो गया। तो ये जो परिवर्तन है ये हमेशा के लिए हो गया।
किसके लिए हो गया बताओ? हमेशा के लिए। समझ आ रहा है ना? नोट्स पूरे समझ आएंगे, बस ध्यान से देखते जाना। ये जो परिवर्तन हुआ है ये हमेशा के लिए हुआ है। क्या ये परिवर्तन हमेशा के लिए हुआ है? तो आप कहोगे सर ये हमेशा के लिए नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो ए से बी बन गया तो वो बी से वापस ए भी बन सकता है जरूरत पड़ने पर। तो इसका मतलब है कि ये हमेशा के लिए नहीं हुआ है। तो ऐसा ही परिवर्तन क्या कहलाता है? Bhoutik Parivartan कहलाता है। ऐसा परिवर्तन क्या कहलाता है? Bhoutik Parivartan. मतलब ये जो परिवर्तन है ये हमेशा के लिए नहीं हुआ। तो अगर हमेशा के लिए होता तो हम इसे क्या कहते? हम कहते कि ये स्थायी परिवर्तन हो गया। स्थायी मतलब होता है हमेशा। स्थायी मतलब क्या होता है? हमेशा। तो क्या ये हमेशा के लिए हुआ है? नहीं हुआ हमेशा के लिए। तो हम इसे क्या कहेंगे? अस्थाई। हम इसे क्या कहेंगे? अस्थाई। स्थायी मतलब बैठ गया, स्थिर हो गया, हमेशा के लिए एक ही चीज बन गया। अस्थाई मतलब बदल सकता है। तो देखो Bhoutik Parivartan कैसा परिवर्तन है? एक अस्थाई परिवर्तन है। इस चीज को हमेशा याद रखना। Bhoutik Parivartan कैसा परिवर्तन है? अस्थाई परिवर्तन है, जिसमें क्या होता है? परिवर्तित पदार्थ को पुनः उसकी पूर्व अवस्था में प्राप्त किया जा सकता है। भाषा याद हुई? देखो क्या क्या बताया गया है, परिवर्तित पदार्थ को। तो परिवर्तित पदार्थ कौन है यहां पे बताओ? ए से बी बना है तो परिवर्तित पदार्थ तो बी हो गया। तो परिवर्तित पदार्थ को पुनः यानी फिर से उसकी पूर्व अवस्था में यानी कि ए के रूप में क्या किया जा सके? प्राप्त किया जा सके। बिल्कुल किया जाएगा। ए से बी बन गया है तो बी से ए भी बन जाएगा। अब इसके कुछ एग्जाम्पल समझिए जिससे साइंस समझ आए आपको। आपके पास पानी रखा है, आपका मूड बना कि चलो पानी से बर्फ बनाते हैं, तो आपने क्या किया? फ्रिज में रख दिया पानी। तो आपने फ्रिज में रखा तो दूसरे दिन आपने देखा कि वो पानी क्या बन गया है? बर्फ बन गया है। अब आपका मूड बना कि नहीं, मुझे बर्फ से पानी ही बनाना है। तो क्या आप इसे चेंज कर सकते हो, इस परिवर्तित पदार्थ को यानी बर्फ को? तो परिवर्तित पदार्थ को पुनः उसकी पूर्व अवस्था यानी पानी में ला सकते हो। तो आप कहोगे बिल्कुल ला सकते हैं। बर्फ को ऐसे हवा में खुला छोड़ देंगे या फ्रिज से बाहर निकाल देंगे तो वो कुछ समय बाद क्या बन जाएगा? पानी। तो पानी से बर्फ का बनना या बर्फ से पानी का बनना क्या है? एक Bhoutik Parivartan ही तो है।
समझ पा रहे हो ना Bhoutik Parivartan. तौलिए का पानी सोखना, ये भी अच्छा एग्जाम्पल है। जैसे आपके पास एक टॉवेल है, अब इस टॉवेल को आप पानी से भरी बाल्टी में डाल देते हो, ठीक है, तो क्या होगा, वो तौलिया जो है, वो टॉवेल जो है, वो पानी सोख लेगा, तो वो गीली तौलिया बन जाएगा। अब उसको आप निचोड़ दोगे, सुखा दोगे तो वापस वो सूख जाएगी, तो मतलब जो चेंज हुआ था वो वापस पुनः अपनी पूर्व अवस्था में आ जाएगा। तो ये एग्जाम्पल भी आप लिख सकते हो। तो ये है Bhoutik Parivartan. अब कई बच्चे क्या होंगे कि सोच रहे होंगे कि सर Bhoutik Parivartan तो समझ आ गया, तो ये वाला परिवर्तन कौन सा है जिसमें हमेशा के लिए चेंजेस हो जाते हैं, हमेशा के लिए कोई बदल जाता है और स्थायी रूप से बदलता है, तो इस परिवर्तन को कहते हैं Rasaynik Parivartan. ये केमिकल चेंज होने के कारण हमेशा के लिए वो चीज बदल जाती है, तो ये है Rasaynik Parivartan. कैसे, आओ इसको भी कवर करते हैं। हमारा सेकेंड क्वेश्चन भी आज के वीडियो में कवर हो जाएगा। Rasaynik Parivartan किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। तो परिभाषा बिल्कुल वही है, अस्थाई की जगह पे क्या लिख देना, स्थायी। वह स्थायी परिवर्तन जिसमें परिवर्तित पदार्थ को पुनः उसकी पूर्व अवस्था में प्राप्त, और प्राप्त के बाद नहीं शब्द बस जोड़ देना है, नहीं किया जा सकता। कैसे, दूध से दही बन गया, दूध से क्या बन गया, दही। तो क्या कभी दही से दूध बना सकते हो? आंसर है नहीं बना सकते। दूध से दही बन गया, अब दही से दूध वापस नहीं बनेगा, कुछ भी कर लो। तो ए से बी बन गया है, अब बी से ए नहीं बन पा रहा, तो हमेशा के लिए क्या बन गया, दही बन गया। दूध से क्या बन गया, दही बन गया। जैसे एक और एग्जाम्पल के लिए फोटो लगाई हुई है, कच्चा आम समय आने पर पक जाता है, क्या वो पका हुआ आम वापस से कच्चा आम बन सकता है? सोचिए जरा इस बात को, सोचिए आप। तो आंसर है नहीं बन सकता। तो ये भी एक हमेशा के लिए होने वाला परिवर्तन है, और जो परिवर्तन हमेशा के लिए हो जाए ना, उसे हम क्या कहते हैं, Rasaynik Parivartan कहते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं? तो दूध से दही का बनना Rasaynik Parivartan है, फल का पकना Rasaynik Parivartan है। और आपको एग्जाम्पल खोजना है कि Rasaynik Parivartan कौन-कौन से हैं और कमेंट करके बताना है कि Bhoutik Parivartan कौन-कौन से हो सकते हैं और Rasaynik Parivartan कौन-कौन से हो सकते हैं। अब आप चाहो तो इसको नोट कर सकते हो और अच्छे से नोट्स बना सकते हो खुद के, जो भी आपको समझ आया है उस आधार पे। या आपके पास दूसरा ऑप्शन है, वो ऑप्शन क्या है कि ये जो नोट्स मैंने बनाए हैं ये नोट्स आप पीडीएफ फॉर्म में अपने पास रख सकते हो। कैसे? आपको मेरा जो नंबर है उस पर मैसेज करना है, मेरा नंबर ये रहा इक्यानवे इकतीस सैंतालीस दस बहत्तर। तो मात्र आपको सौ रुपये चार्ज लगेगा और साइंस के नोट्स आपको मिल जाएंगे Whatsapp के थ्रू। तो आप वहां से भी पढ़ सकते हो। तो वहां पे आपको नोट्स मिल जाएंगे, यहाँ पे बिल्कुल फ्री में आपको वीडियोस मिल जाएंगे। तो आपका क्या होगा, अध्ययन बहुत अच्छा होगा, बहुत प्रभावी होगा, आपको लगेगा कि हाँ मैं कुछ पढ़ रहा हूं। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन। अब इसी तरीके से छोटे-छोटे वीडियोस के थ्रू मैं आपको समझाता चलूंगा, आप बोर भी नहीं होंगे। इसके लिए पूरी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो प्लेलिस्ट खोल के आप पढ़ते जाइएगा, एक एक करके देखते जाइएगा, हर चीज आपको समझ आ जाएगी। ठीक है, तो लंबे वीडियोस ना बना के मैं आपको छोटे-छोटे वीडियोस के थ्रू नोट्स के नोट्स में जो कुछ भी है सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा, सब कुछ समझा दूंगा और बहुत ही सरल भाषा में, जिससे आप क्या है अच्छी पढ़ाई कर पाओगे। तो अगला जो तीसरा क्वेश्चन है, Bhoutik Parivartan और Rasaynik Parivartan में जो अंतर है वो आपको मिलेगा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तो इसके लिए आपको प्लेलिस्ट फॉलो कर लेनी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक है, जाके क्लिक करिए और प्लेलिस्ट से ही पढ़ाई करिए, ताकि आपको पता रहे कि कितने वीडियोस मैंने देख लिए हैं, कितने और देखना है, जिससे मेरी साइंस की पढ़ाई बेहतरीन चल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.